सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम एक ऐसे टॉपिक पर बात करने वाले हैं जिसको आज तक आपने सिर्फ देखा देखा है, लेकिन आपको ये नहीं पता कि इसको हम बनाते कैसे हैं, इसको हम कैसे जो है करते हैं, ये आपको नहीं पता। और हाँ दोस्तों, एक बात और, जब भी मैं कोई नए नए टॉपिक बनाता हूँ, वीडियो बनाता हूँ नए टॉपिक पर, तो उसको यार सपोर्ट किया करो प्लीज़, है ना। उसको वीडियो को डिसलाइक मत किया करो, मेरा साहस बढ़े जिससे उसको लाइक कर दिया करो, जिससे कि आगे भी मैं आपको इस तरह के नए नए टॉपिक देता रहूँ, ठीक है। तो आज हम बात करने वाले हैं audio visualizer के बारे में। दोस्तों आपने कई सारे यूट्यूब चैनल भी देखे होंगे, जैसे NCS no copyright strike channel है, वहाँ पर आपको वीडियो में audio visualizer चलता हुआ दिखाई देगा और व्यू बहुत ज़्यादा मिलेंगे उस वीडियो पर। तो यदि आप भी यूट्यूब पर वीडियो बनाते हो तो आप भी आज जो मैं आपको बताने वाला हूँ इस तरह की वीडियो बनाकर पैसा कमा सकते हो, या फिर अपने खुद के मोबाइल में इंटरटेनमेंट तो कर ही सकते हो, और या फिर आपको कम से कम आज पता तो चल ही जाएगा कि ये हम करते कैसे हैं, audio visualizer हम बनाते कैसे हैं। तो चलिए पहले मैं आपको दिखा दूं कि audio visualizer होता क्या है। और दोस्तों सिर्फ 2 मिनट का काम नहीं है, ये तैयार हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर मैं आपको किसी सॉफ्टवेयर के बारे में नहीं बताऊंगा, वैसे इसके लिए हम FL studio use कर सकते हैं जो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन यहाँ पर इसकी एक सिंपल सी ट्रिक है, एक एप्लीकेशन है जिसमें ये प्रोग्रामिंग हमने फिट कर रखी है, उसके बारे में आपको बताऊंगा, जहाँ से आप ये काम कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए पहले हम audio visualizer देखते हैं ये क्या होता है, ठीक है। तो दोस्तों जो अभी आपने देखा इस तरह से इसको बोलते हैं audio visualizer. तो इसको हम कैसे बना सकते हैं दोस्तों, अभी आप देख रहे थे एक गोला भी था और कुछ जो लंबे लाइन में बार थे वो भी थे। तो हम अलग अलग तरीके से बना सकते हैं इसको। यहाँ पर मैंने इसको ज़्यादा हार्ड तरीके से नहीं बनाया, सिंपल सा दिखाया आपको, आप और भी इंटरेस्टिंग तरीके से बना सकते हो। तो उसके लिए आपको करना क्या है, सिंपली एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेनी है, चले जाना है अपने प्ले स्टोर में, प्ले स्टोर में जाकर टाइप करना है chksnd। Okay, इसका एप्लीकेशन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है, chksnd। इस एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे डाउनलोड करने के बाद।
और इस तरह से ओपन हो जाएगी। अब सबसे पहले यहाँ पर नीचे के साइड प्लस का निशान दिखाई देगा आपको, प्लस के निशान पर टच करना है और यहाँ से सबसे नीचे बार दिखाई देगा, ठीक है, जिसको हम स्पेक्ट्रम बोलते हैं। यहाँ से एक स्पेक्ट्रम ले लेंगे और यहाँ से फिर हम दूसरा स्पेक्ट्रम भी ले सकते हैं, ठीक है। और इसके बाद यहाँ से आप कोई टेक्स्ट ऐड करना चाहते हो, जैसे मैंने लिखा हुआ था टी बॉस, तो यहाँ से टेक्स्ट ऐड कर सकते हो, यहाँ से इसको जो है ऐड कर लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, ऑडियो लिखा रहता है सबसे ऊपर, ऑडियो पे जाना है और यहाँ से पिक ऑडियो पे क्लिक करना है और आपके मोबाइल में जो कोई ऑडियो है उसको यहाँ से एक ऑडियो को आप ले लेंगे। ऑडियो लेने के बाद आपको क्या करना है अभी बताता हूँ। पहले मैं इसके ऑडियो सेलेक्ट कर लेता हूँ। हाँ, ये रही। तो यहाँ से आप जो है ऑडियो सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद ये प्रोसेसिंग हो जाएगी। उसके बाद यहाँ से इसको क्लोज करेंगे और स्पेक्ट्रम पे जाएंगे। अब यहाँ से आप इसको डिजाइन कर लेंगे किस तरह के स्पेक्ट्रम आपको इसके अंदर रखने हैं। यदि आपको सर्कल रखना है तो यहाँ पे सर्कल पे भी निशान लगा देंगे आप, और इसको कितना बड़ा छोटा रखना है, इसकी कैसे थिकनेस रखनी है, इसकी फ्रिक्वेंसी कितनी रखनी है, वेलोसिटी कितनी रखनी है, वो जब आप इसको यूज करोगे आपको सब कुछ दिखाई दे जाएगा। उसके बाद कुछ इस तरह से चलेगा ये, और फाइनल जब आपका ये बन जाएगा तो ऊपर की साइड से आप इसको एक्सपोर्ट यहाँ से कर लेंगे, ठीक है। लेकिन आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, यहाँ पर अलग अलग स्पेक्ट्रम की अलग अलग सेटिंग करनी है, उसको अलग अलग हिसाब से ऊपर नीचे करना है, अलग अलग उसकी हाइट रखनी है। और जब आपका ये फाइनल बन जाए तो उसके बाद आप यहाँ से इसको ऊपर की साइड से एक्सपोर्ट करेंगे और ये कुछ टाइम लगेगा, 10-5 मिनट, ये एक्सपोर्ट हो जाएगा और आपके मोबाइल में जो आपने audio visualizer की वीडियो बनाई वो बनके तैयार हो जाएगी। अब आप इसको अपने यूट्यूब चैनल पे पब्लिश कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप इसको मतलब इंजॉय कर सकते हो, इससे इंटरटेनमेंट कर सकते हो। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ थी जिसके बारे में आज आपको बताया। इसको एक बार ट्राई करना, जब आप इसको ट्राई करोगे तो आपसे ये आ जाएगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, मिलता हूँ फिर एक और नई वीडियो के साथ। जब तक के लिए आपका दिन शुभ हो।